गुड मॉर्णिंग क्लास थी के बच्चों आज मैं आप लोगों को आपके व्याकरण किताब से कल जो मैंने पढ़ाया था चैप्टर असुद्धी सोधन असुद्धी सोधन जो आपके exercise 13 में है इसको मैं आज बताने जा रहा हूँ इसमें कल मैंने आपको मौखिक बताया था आज मैं आपको लिखकर बताता हूँ कि असुद्धी सोधन क्या है असुद्धी सोधन में सबसे पहला प्रसन आता है आपको कि कोस्टक में दिये गए सब्दों के सही रूप से रिक्तस्थानों की पूर्टी किजिए सही रूप से अब देखे यहां सारे सब्द गलत दिये हुए हैं जैसे यह सब्द दिये हुआ है गलत सूरज तिथी परिच्छा जो कि मैं कल भी बताया था कि यह सारे वर्ड गलत हैं अब देखे इसी के करण सेंटेंस गलत हो जाता है तो यहां देखिए कि इसको सही कैसे करना है तो यह सब्द है तिथी यह सारे सब्द गलत है इसको सही करने के लिए अब क्या करेंगे तो तिथी में तो में हरसी कार लाएगा और थो में भी हरसी कार लाएगा फिर यह सही हो उसी तरह से सूरज में सौ में द्रगुकार, रौ और जौ होगा उसी तरह से परिक्षा में पौ रौ द्रगीकार और अक्षो में आकार उसी तरह से बीमार में बौ में द्रगीकार, मौ आकार और रौ अब यह हो गया आपका सही तो इस तरह से आप अपने इस असुद्ध सब्द सब को सुद्ध कर लेंगे इसके बाद आए तो आप फिर देखिए यहां जो आपको दिया गया है दूसरा प्रस्ण जिसमें असुद्ध सब्द को सुद्ध रूप में लिखना है यहां सारे असुद्ध सब्द लिखे हुए है यह सारे आपके असुद्ध सब्द हैं यह जितने भी सब्द हैं वे सारे आपके असुद्ध सब्द हैं अब इसके बाद यहां चार उप्सन में दिया गया है इसमें से सही उप्सन कौन सा है तो आप देखिए तो इसमें से आप दवाई का सही option क्या है तो दवाई का सही option यहां यह है उसी तरह से मचली है तो मचली का सही option क्या है तो मचली का सही option यह है उसके बाद फिर आप आजाईए question number 3 में तो यहां भी आपको यहां देखे क्यूं है तो क्यूं ऐसे तो नहीं लिखा जाता है इसका सही रूप यह है उसके बाद देखिए ओरत है, तो ओरत को अब कैसे लिखेंगे, तो ओरत होता है, तो ओ की मात्रा लिखेंगे अब, उसके बाद सकूल है, ओरत लिखेंगे, उसके बाद सकूल होता है, अब सकूल लिखेंगे, उसके बाद देखिए, तो आवाज है, तो आ होता है, आ की मात्र आ है, यहां ओ दिये हुआ है, उसके बाद सांती है, तो सांती में कैसे होगा, सवाकार, तलविश्व आकार, नो तो संजुक्त, और इसमें हर्सिकार लएगा, तो नो और तो संजुक्त हो जाता है, तो हर्सिकार उसके पीछे से लएगा, या नहीं, तो आप इसको ऐसे भी ल बलंत लगाए और तो में हर सिकार लिखे फिर उसके बाद आता है स्वास्त तो स्वास्त सव और संजुक्त आकार आधा सव आधा था और यह यह हो जाता है स्वास्त अब देखिए यहां इसको मैंने यहां लिख दिया यह तीसरा प्रस्ण का एंसर था दूसरा प्रस्ण में म उसकी कक्षा बहुत अच्छी है उसके बाद देखिए तो मैंने गूमने जाना है यह हुआ कि गलत है तो मुझे गूमने जाना है उसके बाद आकास पर बादल चा रहे हैं तो आकास पर बादल चा रहे हैं नहीं होगा यहां पर पर गलत है आकास में बादल चा रहे हैं उसके बच्चों को उबाल कर दूद पिलाओ अब देखिए हैं बच्चों को उबाल कर दूद पिलाओ कि दूद को उबाल कर बच्चे को पिलाओ ऐसा होगा बच्चों को उबाल कर तो नहीं दूद को उबाल कर बच्चों को पिलाओ इस तरह से आप इस सारे प्रस्नोतर को देखें और फिर आप इसको बनाएंगे इस तरह से यह चैप्टर आपका खतम होता है अब फिर मैं दूसरे दिन आपको